Hello everyone, I am Adityansh and this is the official video from NGP Patna 13 regarding the registration of new students. तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि नए स्टूडेंट को रजिस्टर करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होगा। तो अगर किसी नए स्टूडेंट को रजिस्टर करना है, अगर वो टेंथ करके आया, यानी कि नॉर्मल रेगुलर उसका एडमिशन हुआ है, तो टेंथ का मार्कशीट चाहिए, एडमिट लेटर चाहिए और पासपोर्ट साइज़ इमेज चाहिए। और जो लोग लेटरल एंट्री से आए हैं उनको टेंथ का मार्कशीट या ट्वेल्थ का मार्कशीट चाहिए, एडमिट लेटर चाहिए और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो चाहिए। ये सारे डॉक्यूमेंट्स का ज़रूरत है हम लोग को। ये डॉक्यूमेंट अगर ओरिजिनल है या मतलब ओरिजिनल का फ़ोटो है तब तो ठीक है, और अगर डिजी लॉकर वाला है तो उसको प्रिंट आउट करके उस पर अपना सिग्नेचर करके सेल्फ अटेस्टेड करना होगा और उसके बाद अपलोड करना होगा। और ये जितना भी वीडियो मतलब सॉरी सॉरी जितना भी हम लोग ये दो डॉक्यूमेंट, ये जितना डॉक्यूमेंट यहाँ लिखा हुआ है, ये सब जब हम लोग अपलोड करेंगे तो ये सारा डॉक्यूमेंट जो है पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए और उसका साइज़ हंड्रेड के बी से कम होना चाहिए। हंड्रेड के बी से ज़्यादा साइज़ नहीं होना चाहिए पीडीएफ का। तो अब सारा डॉक्यूमेंट कलेक्ट करने के बाद हम लोग चलते हैं अपना रजिस्ट्रेशन करने के लिए। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग को एक वेबसाइट पे जाना पड़ेगा जिसका यूआरएल है S B T E online dot in. तो अब इस वेबसाइट पे आने के बाद जो हम लोग को सबसे पहला लिंक दिख रहा है, तो ये जो नीचे वाला लिंक है इसका सबसे पहला वाला लिंक, नीचे जो दो लिंक दिए हैं ना उसमें पहला, इस पर क्लिक करके हम लोग क्या करेंगे कि अपना फ़ी पेमेंट करेंगे एट हंड्रेड रुपीज़ का, जिससे कि मतलब हम लोग का रजिस्ट्रेशन फ़ी है वो। तो इसके इस पर क्लिक करने के बाद नया पेज हम लोग का खुल गया। नया पेज में जो सबसे ऊपर लिखा है रजिस्ट्रेशन फ़ी, उस पर हम लोग को क्लिक कर देना है और उसके बाद आगे का एक पेज खुलेगा। यहाँ अपना जो रोल नंबर फिल करना है, जो जब हम लोग एग्ज़ाम देने गए थे तो बी सी ई सी का जो रोल नंबर एडमिट कार्ड में लिखा हुआ था वही रोल नंबर हम लोग को यहाँ पे एंटर करना है और अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है ताकि हम लोग अपने पोर्टल पे लॉगिन कर पाएँ। और अब हम लोग लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। अब ये लोडिंग थोड़ा ले रहा है, फिर एक नया पेज खुलेगा लॉगिन पे क्लिक करने के बाद। तो थोड़ा हम लोग वेट कर लेते हैं। हाँ खुल गया। अब ये स्टूडेंट डैशबोर्ड है, यहाँ हम लोग का कुछ अपना अपना डिटेल दिया है तो एक बार चेक कर लेंगे, अपना ही तो है ना। और फिर नीचे हम लोग को ईमेल भरना है, ईमेल को दोबारा भर के एक बार कंफर्म करेंगे। फिर फ़ोन नंबर भरना है और फ़ोन नंबर को दोबारा भर के एक बार फिर से कंफर्म कर लेंगे। और ये सारा चीज़ कंफर्म करने के बाद हम लोग सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, तो फिर हम लोग अगले पेज की तरफ जाएंगे। तो इस पर क्लिक करने के बाद एक नया पेज ओपन होगा, जैसे कि अभी लोडिंग हो रहा है। हम्म।
हाँ, अब ये एक नया पेज खुल गया जहाँ पे हमने जो अभी अपना चार डिटेल्स एंटर किया था, सॉरी दो डिटेल्स एंटर किया था, ईमेल और फ़ोन नंबर, ये दोनों इसमें बाइंड हो गया है। अब हम लोग को 800 का फ़ी रजिस्ट्रेशन फ़ी पेमेंट करना है, जिसके लिए हम लोग पे फ़ी पर क्लिक करेंगे। एक बार अपना सारा डिटेल चेक करते हुए हम लोग पे फ़ी पे क्लिक करेंगे। और पे फ़ी पर क्लिक करने के बाद ही हमारे पास एस बी आई का पेमेंट पेज ओपन हो गया। यहाँ पे अलग-अलग पेमेंट मेथड्स है और हम लोग को जिस भी पेमेंट मेथड से पे करना है हम लोग कर सकते हैं। तो जैसे मुझे यू पी आई से पे करना है तो मैंने वी वेम यू पी आई पे क्लिक करके एंटर U P I I D पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ हम अपना U P I I D enter करेंगे और फिर U P I I D को वैलिडेट करेंगे। एक सेकंड, तो U P I I D validate होने के बाद हमारे पास ये नोटिफिकेशन आ जाएगा जैसे, हाँ, तो ये U P I I D validate हो चुका है। अब हम लोग पे नाउ पर क्लिक करेंगे। पे नाउ पर क्लिक करके हम लोग अपना पेमेंट करेंगे। अब एक नया पेज ओपन होगा। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ हमारे पास पंद्रह मिनट रहता है। यहाँ से हमने जो हमारा ऐप है फ़ोन पे या गूगल पे, जिस भी ऐप का U P I I D है उस ऐप पे जाके पेमेंट करना होता है। वहाँ रिक्वेस्ट आया होता है, उस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करके एट हंड्रेड का पेमेंट करना है। और पेमेंट करते हुए यहाँ पे कंफर्मेशन दिखाएगा। तो जैसा कि हम लोग का पेमेंट जो है कंफर्म हो चुका है, अब एक नया पेज ओपन होगा जो कि पेमेंट डिक्लेयर करेगा कि पेमेंट हमारा हो चुका है। एक तरह से पेमेंट रेसिप्ट, इसका हम लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे पेमेंट रेसिप्ट का, या फिर प्रिंट कर लेंगे, जो भी अपना तरीका है, because proof होना चाहिए हमारे पास। तो हमारा पेमेंट कंफर्म होने के बाद हम लोग ये ऑप्शन क्लिक कर दें, click here to go to S B T E home page, जहाँ पे जाके हम लोग अपना आगे का रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो ये पेज जस्ट ओपन हो ही रहा है। तो यहाँ पे हम लोग का साइट खुल गया। अब यहाँ हम लोग न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, because हम लोग सिर्फ पेमेंट किए हैं, पहले से रजिस्टर तो किया नहीं है। तो ये न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद हमारे पास रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ गया है। अब इसको हम लोग ये सारा अपना अपना डिटेल्स एंटर करके भर लेंगे। सबसे सबसे पहले हम लोग को खुद से एक user name, unique user name बना लेना है, फिर अपना ईमेल आईडी फिलअप करना है, फिर ईमेल आईडी को दोबारा भर के कंफर्म करना है, फिर अपना फ़ोन नंबर फिलअप करना है, फिर फ़ोन नंबर को दोबारा भर के कंफर्म करना है, फिर अपना पूरा नाम भरना है और डेट ऑफ बर्थ भर के कंफर्म करना है, फिर अपना एडमिट कार्ड पे जो रोल नंबर दिया था बी सी ई सी का रोल नंबर, उसको हम लोग फिलअप कर लेंगे। और ये सारे चीज़ फिलअप करने के बाद हम लोग रजिस्टर पे क्लिक कर लेंगे। तो रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद हम लोग अपना यूज़र नेम एंटर कर लेंगे यहाँ, और पासवर्ड हमारे ईमेल पे गया होगा मैसेज, वहाँ से हम लोग देख के यहाँ पासवर्ड भी अपना फिलअप कर लेंगे। तो पासवर्ड फिलअप करने के बाद हम लोग स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन टैब में आ जाएंगे और यहाँ पे अपना mother's name, date, sorry admission date, जिस दिन हमारा एडमिशन हुआ था वो, और आधार नंबर, फिर अपना एड्रेस एंटर करेंगे, कम्युनिकेशन एड्रेस जहाँ पे भी रहते हैं और परमानेंट एड्रेस दोनों।
और अगर कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो फिर हम लोग वो चेक कर देंगे जहाँ लिखा हुआ है please check if permanent address is same as communication address. फिर उसके नीचे हम लोग अपना एजुकेशन डिटेल एंटर करेंगे, अपना बोर्ड एंटर करेंगे, सी बी एस ई या बी एस ई बी जो भी बोर्ड है अपना। फिर स्कूल या कॉलेज का नाम एंटर करेंगे, जो बोर्ड का रोल नंबर क्या है वो एंटर करेंगे। और सबसे लास्ट में सारा चीज़ हम लोग मार्क्स, रिजल्ट का परसेंटेज वगैरह ये सब भरने के बाद अपना मैट्रिक का सर्टिफिकेट अपलोड कर देंगे और जो हमारा अलॉटमेंट लेटर कॉलेज से मिला था वो अपलोड कर देंगे। ये दोनों चीज़ अपलोड करने के बाद नीचे सेव एंड कंटिन्यू पे हम लोग क्लिक कर देंगे।
तो ये सारे चीज़ें इंक्लूडिंग विथ टेंथ का मार्कशीट और एडमिट लेटर यानी एडमिट ऑर्डर अपलोड करने के बाद हम लोग सेव करेंगे। सेव करने के बाद ऐसा कुछ फॉर्म आ जाता है, मतलब ऐसा इंटरफेस आ जाता है। फिर यहाँ से हम लोग को क्या करना है, डाउनलोड रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद हम लोग को रजिस्ट्रेशन फॉर्म अपना डाउनलोड कर लेना है और प्रिंट कर निकाल लेना है। प्रिंट निकालने के बाद वो रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर के अपने कॉलेज में जमा कर देना है। डन।